गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी हमारी सुबह हो चुकी है और आप कैसे हैं? सुबह होते ही मैं पहले किचन में आती हूँ हर मॉम की तरह और मैं कोशिश करती हूँ कि सबसे पहले मैं ब्लाइंड्स ओपन करूँ, इससे बहुत पॉजिटिविटी आती है, ग्रीनरी देखने को मिलती है, डायरेक्ट सनलाइट आती है, आई लव दैट. फिर मैं कोशिश करती हूँ कि मैं हमेशा खोलूँ अपना डिश वॉशर और उसको खाली कर दूँ। डिश वॉशर सुबह ही खाली करने से क्या होता है कि आपके बर्तन स्टैक नहीं होते आपके सिंक में, आपके स्लैब पर। तो हमेशा आपका डिश वॉशर खाली होगा ना तो आप उसमें जमाते जाइए अपने बर्तन और बिल्कुल स्लैब को आप फ्री रख सकते हैं अपने मूवमेंट के लिए। कुछ भी रखना हो आपको ईजिली पूरा स्लैब एक्सप्लोरेबल है। फिर आज प्लान था कि आज sandwich खाएँगे तो मैंने आलू बॉईल होने के लिए रख दिए हैं कुकर में। ये जो कुकर आप देख रहे हैं ये मैं इंडिया से लेके आई थी। <laughs> और मुझे तो स्टील के कुकर ही पसंद है। आप कौन से कुकर यूज़ करते हैं ज़रूर बताइएगा। तो मेरा बेटा कल स्कूल में गिर गया था तो उसके पैर में थोड़ा सा क्रैम्प आ गया नी में, इट्स पेनिंग। तो मैंने उसने कहा कि मम्मा मुझे दे दो आइस पैक। मेरे पास आइस पैक तो है नहीं, मैंने ऑर्डर कर लिया है अमेज़ोन से, आप भी ज़रूर आइस पैक रखें घर में। तो मैंने एक पॉली बैग में आइस क्यूब्स डाले और उसको लॉक कर दिया, तो हमारा आइस पैक तैयार हो गया, देसी नुस्खा। <laughs> सो, हम लोग हमेशा ये सोचते हैं कि आ, कुछ चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं नहीं हैं, पर कुछ बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें लगता है इम्पॉर्टेंट नहीं है पर वो इम्पॉर्टेंट होती है। सो, ये हमारी बड़ी कैंडी है, इसमें हम हमेशा कूड़ा डालते हैं, हम किचन में कभी भी कूड़ा नहीं रखते हैं, तो हम लाके इस बड़ी कैंडी में डाल देते हैं और ये उठ जाता है। फिर डेज़ असाइन है यहाँ पे हर कूड़े के, तो मैं वो आपसे शेयर करूँगी कैसे। सो, दूध बॉईल हो रहा है, दूध बॉईल होने के बाद मैं, मैं अपने बेटे का दूध बनाऊँगी, अपने हस्बैंड का दूध बनाऊँगी, फिर मैं पीऊँगी चाय। भाई मुझे तो चाय बहुत पसंद है और चाय के साथ मैं कोशिश करती हूँ कि मैं या तो चाय मसाला डालूँ या अदरक डालूँ, इलायची डालूँ या डालूँ मैं सिनेमन। मुझे ये सारे कॉम्बिनेशंस बहुत पसंद है। मैं हमेशा ट्राई करती हूँ कि कुछ इसमें से ज़रूर होना चाहिए। मैं खाली चाय पत्ती वाली चाय नहीं पी सकती। चाय पत्ती यूके में अच्छी मिल जाती है, नो डाउट, बहुत सारी वैरायटी की मिल जाती है इंडियन स्टोर पे, जो आप चाहते हैं वो अक्सर मुझे मिल जाती है। मैं थोड़ा चेंज करती रहती हूँ चाय पत्ती, मुझे पसंद है, पर हाँ जिनके बारे में मैं जानती हूँ अक्सर वही लाती हूँ। सो कभी-कभी ऐसा होता है कि हम जो चीज़ ले आते हैं वो टेस्ट अच्छा नहीं होता, तो मैं बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट तो करती नहीं हूँ खाने पीने की चीज़ में। हाँ कोई नई चीज़ इंट्रोड्यूस करनी है तो वो अलग बात है, उस पर एक्सपेरिमेंट करना पड़ता है, पर कोई पुरानी चीज़ जो मेरी जो हम हमेशा से खाते हुए आए हैं उस पर हम लोग एक्सपेरिमेंट नहीं करते हैं। सो ये कार्डमम पॉप पॉड्स जो हैं मैं ले आती हूँ मार्केट से, और मैं क्या करती हूँ हमेशा ग्राइंड करके रखती हूँ और कुछ ही होल करके रखती हूँ। सो हमारे आलू भी उबल चुके हैं, हमारे सैंडविचेस के लिए आलू उबल गए हैं। अब मैं उनको छील के मसाला तैयार करूँगी। आपके घर में आलूओं का सैंडविचेस का आलू का मसाला कैसे बनाया जाता है? सिर्फ आलू बना के उसमें प्याज वगैरह मिला के ऐसी sandwich में फिल कर दिया जाता है, या आप प्रॉपर मसाला तैयार करते हैं? मैं तो भाई प्रॉपर भून भान के मसाला तैयार करती हूँ, हमारे घर में सबको वही पसंद है। मेरा बेटा बिल्कुल भी आलू पीसेस में नहीं खाता है, उसको बिल्कुल ऐसे मैश आलू चाहिए, नहीं तो वो निकाल निकाल के फेंक देता है और sandwich भी अच्छे से नहीं खाता है। सो मैं हमेशा कोशिश करती हूँ आलू अच्छे से अब उबले। आपका आलू अगर अच्छे से उबलेगा तभी वो अच्छे से मैश होगा। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा। मैं भी इस चीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखती हूँ कि अगर आपको कम टाइम में अच्छे आलू उबले हुए चाहिए तो आप उनको थोड़ा सीटी से ज़्यादा कंसंट्रेट करिए कि आप उनको गैस पे थोड़ी देर रहने दें। ये मेरा एक्सपीरियंस है, बहुत लोगों का अलग एक्सपीरियंस होगा क्योंकि यूके में अलग तरीके के आलू आते हैं, काफ़ी बहुत वैरायटी आती है यहाँ पे। सो, अब मैं तैयारी कर रही हूँ अपना मसाला भूनने की। तो आलू भी मेरे छिल चुके हैं, मुझे लगेगा प्याज, ठीक है, जो मैं अभी काटूंगी, और तड़के से मैं अच्छा सा मैश तैयार कर लूँगी। आप लोग कैसे sandwich banate hain? Sandwich मेकर में sandwich banate hain, तवे पे banate hain, ज़रूर बताइएगा। हम तो हमेशा से ऑलिव ऑयल ही यूज़ करते हैं, ऑलिव ऑयल और घी। बीच में मैं मस्टर्ड ऑयल भी लाती थी, पर अब मैं कोशिश करती हूँ मैं ऑलिव ऑयल और घी ही यूज़ करूँ, वो हेल्दी भी रहता है।
2,000 gold shy shuffling the shield guys back to the front, but I think
मस्टर्ड ऑयल अच्छा तो टेस्ट करता है, पर कहते हैं उसमें यूरिक एसिड ज़्यादा होता है, तो वो थोड़ा सा हमने छोड़ रखा है।
we're gonna win.
और इजीली अवेलेबल भी होता है यहाँ पे ऑलिव ऑयल, अच्छी क्वालिटी भी मिल जाती है, रीज़नेबल प्राइसेस भी हैं, घी के जैसे प्राइसेस हैं, तो क्यों आ, और चीज़ खाना। सनफ्लावर ऑयल छोड़े हुए तो हमें बहुत साल हो गए हैं, जिसको रिफाइंड बोलते हैं, वो तो शायद अच्छा भी नहीं होता है हेल्थ के लिए, तो इसलिए हम लोग अवॉइड ही करते हैं। ये मैं अनियन कट कर रही हूँ, मैं मसाला बनाऊँगी। आप लोग कैसे मसाला banate hain? अनियन डालते हैं नहीं डालते हैं, कौन-कौन से मसाले डालते हैं? मैं तो भैया अनियन से अच्छा सा तड़का लगाती हूँ और नॉर्मल मिर्च, धनिया और अपना जीरा हो गया, इनसे ही तड़का लगाने की कोशिश करती हूँ। ये मेरा फेवरेट स्पैचुला है, बहुत अच्छा है, मुझे बहुत पसंद है। इसका जो हैंडल है वो वुडन है, तो इसको डिशवॉशर में नहीं रख सकते, इसको हाथ से धोना पड़ता है, पर मुझे ये बहुत पसंद है। हम्म, सो मैं अपना, अपना ये सब क्लीन करके चॉपिंग बोर्ड वगैरह अपने आलू डालूंगी इसमें, और फिर हमारा आलू का मसाला तैयार हो जाएगा। मेरे बेटे की छुट्टियां स्टार्ट हो गई हैं, तो अब नई नई फरमाइशें देखते जाइए आप, रोज़ आने वाली हैं। आज sandwich तो कल स्पिनच sandwich. हमारे घर में स्पिनच sandwich भी बहुत खाया जाता है, स्पिनच चीज़ कॉर्न sandwich या स्पिनच वाइट सॉस sandwich, तो वो भी बहुत टेस्टी होता है। सो मेरे हस्बैंड आ गए थे, उनकी कॉल ऑफिस आज घर से ही है, तो वो अपना मिल्क वगैरह लेंगे, थोड़ा सा बेटे से बात करेंगे। मॉर्निंग टाइम थोड़ा ही मिलता है क्योंकि रोज़ तो स्कूल ही रहता है। तो ये आ गया सनी बॉय, बोल रहा है कि अब आपका आइस क्यूब्स बन गए, पानी रख लो। तो इनकी मस्ती भी चालू रहेगी। फिफ्टीन डेज़ की स्प्रिंग हॉलीडेज़ हैं, आप इनको ईस्टर हॉलीडेज़ भी कह सकते हैं। तो अभी मम्मा की फुल बैंड बज के रहेगी।
देखिए फिर से किचन में आके खड़ा हो गया है। वैसे उसके पैर में थोड़ा सा पेन है, पर मस्ती करवा लो, मस्ती तो इनकी ज़रूरी है ही। हाँ मुझे भी ऐसा लगता है मस्ती ज़रूरी है भाई, बहुत ज़रूरी है। तो सैंडविचेस की प्रिपरेशन चालू है यहाँ पर। देखिए मैंने सैंडविचेस के स्लाइस लगा दिए हैं, अब मैं इनके ऊपर अपना फिलिंग रख दूँगी। हम लोग हमेशा ट्राई करते हैं कि हम जो sandwich बना रहे हैं, जो ब्रेड है हमारी फ्रेश हो, यहाँ पे डेट बहुत बहुत काफ़ी ध्यान रखना, रखा जाता है कि कभी भी एक्सपायर्ड प्रोडक्ट आपको टेस्को, कोई भी आप सुपर स्टोर में जा रहे हैं या शॉपिंग करने जा रहे हैं, कभी नहीं मिलेगा आपको। हाँ एक दो दिन की एक्सपायरी होगी तो वो मिल सकता है, पर ऐसा नहीं है कि एक्सपायर्ड प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो आप इस चीज़ के लिए बिल्कुल केयर फ्री होकर शॉपिंग कर सकते हैं यहाँ पे यूके में। ऐसा हमारे साथ तो कभी नहीं हुआ, किसी के साथ हुआ हो तो माइट बी अ पॉसिबिलिटी, क्योंकि हो सकता है कभी कभी, you never know. सो हम तो हमेशा सैंडविचेस बटर से ही बनाते हैं, हम अनसॉल्टेड बटर यूज़ करते हैं। तो बहुत सारी ब्रांड्स हैं यहाँ पे बटर की भी। ये एक चीज़ मुझे यूके में बहुत पसंद है, ब्रेड्स हों, बटर हो, हर चीज़, मशरूम, आप mushroom, you can't go and just ask for mushroom कहाँ है, मशरूम, मशरूम में भी ten fifteen types of variety. When you say apple, apple में भी बहुत सारी variety. When you say pear, pear में भी इतनी सारी वैरायटी, हर चीज़, हर फ्रूट में, हर चीज़ में, पटैटोज़ में भी इतनी वैरायटी है यहाँ पर कि मैं तो कभी-कभी कंफ्यूज हो जाती हूँ। अब मैंने अपना एक सेट कर लिया है कि मुझे यही वाला अनियन लेना है, ये पटैटो लेना है, ये ब्रेड लेना है। काफ़ी टाइम हो गया यहाँ पर ये ब्रेड लेना है, नहीं तो शुरुआत में हमने बहुत एक्सपेरिमेंट किया। Sometimes we got good products, sometimes we didn't get up to mark. So हमारा जो कर्ड है उसके साथ भी हमने बहुत एक्सपेरिमेंट किए हैं। Finally we have landed over the best curd available for Indian taste. So हम हमेशा वही लाते हैं, बहुत क्रीमी, बहुत यमी होता है यहाँ का कर्ड। सो सैंडविचेस की तैयारी चल रही है। मैं अच्छे से बटर लगाती हूँ, उससे थोड़ा क्रिस्प भी हो जाता है और टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है, एनहेंस हो जाता है हमारे सैंडविचेस का टेस्ट। मैं हमेशा चॉपिंग बोर्ड पे रख के ही sandwich की फिलिंग लगाती हूँ ब्रेड में, उससे मुझे थोड़ा सा स्पेस भी मिल जाता है और थोड़ा सा इजी हो जाता है करने के लिए, क्योंकि प्लेट वगैरह में तो आप रख नहीं सकते, बहुत बड़ा सा आपके पास ट्रे हो तो बात अलग है, बट सबसे ईजी मुझे तो चॉपिंग बोर्ड पे लगता है। मैं बहुत सारी चीज़ें चॉपिंग बोर्ड पे ही प्रिपेयर करती हूँ। सो हमारा sandwich तैयार है, देख रहे हैं आप, देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लुक आता है और एकदम क्रिस्प हो जाता है। अभी मैं इसको बीच में से कट कर दूंगी, ये डिवाइड हो जाएगा टू पार्ट्स में और वो शेप भी बहुत अच्छा लगता है। मुझे ऐसा लगता है कभी-कभी खाने के साथ उसका प्रेजेंटेशन भी बहुत ज़रूरी होता है। वो चाहे आप घर में हो, चाहे आप शेफ़ हो, चाहे आप कोई स्टॉल लगा रहे हो, I don't think so कि प्रेजेंटेशन मैटर नहीं करता है, बट आप आपके घर में, आपके घर पे कोई डिनर करने आ रहा है, आपने बहुत अच्छे से प्रेजेंट करके कुछ लगाया है, मुझे लगता है उसकी इंपॉर्टेंस बहुत होती है। Presentation matters a lot. So मैं अभी इनको बीच से कट कर दूंगी, ये ट्रायंगल शेप हो जाते हैं।
So they are ready to eat. हम तो enjoy करेंगे आप अपने सैंडविचेस। आप मुझसे शेयर करिएगा किसी के पास कोई बहुत अच्छी sandwich रेसिपी हो अदर देन पटेटो और स्पिनच और मेयोनीज़ और वेजिटेबल और चिकन sandwich के अलावा और कोई डिफरेंट टाइप का कोई sandwich बनाता हो तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। I am in much need, क्योंकि रोज़ आप जानते ही हैं बच्चों को कुछ ना कुछ अलग देना पड़ता है तभी वो खाते हैं। मेरे सैंडविचेस तैयार है डाइनिंग टेबल पे जाने के लिए। डाइनिंग टेबल से जाएंगे सीधे हमारे टमी में। Yummy yummy in my tummy, मेरा बेटा हमेशा यही कहता है जब उसको कोई चीज़ पसंद आती है तो yummy yummy in my tummy. So अब मैं क्लियर करूँगी अपना काउंटर टॉप, मेरा नाइफ़ मेरा नाइफ़ हमेशा साफ़ होना चाहिए। मुझे पसंद है कि साफ़ नाइफ़ हो, टिश्यू से साफ़ नहीं होता है तो मैं उसको धो लेती हूँ उसी के टाइम पे। और मेरा काउंटर टॉप पता है कैसा है आपको, मेरे काउंटर टॉप पे स्टेन्स बहुत जल्दी आते हैं तो मुझे बहुत ध्यान रखना पड़ता है। जैसे मैं दाल बॉईल करती हूँ, मूंग की दाल अक्सर ही वो सीटी से बाहर आने लगता है उसका पानी सा ना, येलो येलो, तो वो मेरे काउंटर टॉप पे आता है तो एकदम स्टेन डाल देता है, मुझे एकदम साफ़ करना पड़ता है। उसकी वजह से मैं हमेशा काउंटर टॉप अपना चमका के रखती हूँ, जिससे आप कभी भी किचन में आए आपको फ्रेश फील हो। ऐसा नहीं कि ओ हो अब तो सफाई करनी पड़ेगी फिर काम होगा। तो आप हमेशा ये कोशिश करिए किचन साफ़ होगी तो आपको अच्छा लगेगा काम करने के लिए। सो अब हमारी क्लीनिंग होगी, हमारा breakfast हो चुका है और thank और हम अब प्लानिंग करेंगे लंच की। <laughs> सबकी यही सेम स्टोरी है। Okay, bye bye, have a wonderful day, take care.